Good morning all students. Welcome to prep class. I am Monica Khatri from Tiny Tots Public Senior Secondary School. Okay, जैसा कि आपको पता है कि अभी आज से आपकी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो गई है तो आपको कंटिन्यू अपनी ऑनलाइन क्लास अटेंड करनी है okay firstly I am going to teach you English subject सबसे पहले आपका सब्जेक्ट कौन सा है? इंग्लिश इंग्लिश की क्लास अपन अटेंड करेंगे ओके सब स्टूडेंट्स अपनी इंग्लिश की नोटबुक ओपन कर दो। ओके इंग्लिश की नोटबुक ओपन करने के बाद में आप सबसे पहले तो डेट डालोगे, आज की डेट क्या है? ट्वेल्व मंथ कौन सा है? वन और ईयर टू थाउज़ेंड ट्वेंटी टू। उसके बाद में आप डालोगे C W class work. Okay और आज का अपना टॉपिक क्या है? Use of yes Y E S दिख रहा है सबको? Y E S yes yes means क्या होता है? हाँ। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? हाँ। आपको यस का यूज़ करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यस का यूज़ कब आता है, कैसे किया जाता है, ओके? जब कोई अपन से कोई क्वेश्चन कर रहा हो, जैसे कि मैं आपको बोलती हूँ, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करती हूँ, इज़ दिस अ पेन, क्या यह पेन है? मतलब क्वेश्चन मार्क लग गया पीछे, ये क्वेश्चन मार्क होता है, दिखा? जब अपन कोई किसी से क्वेश्चन करते हैं, इज़ दिस अ पेन, क्या यह पेन है, तो अपन क्या बोलेंगे, उसका आंसर, उसको आंसर कैसे करेंगे? Yes this is a pen, यह पेन है, ओके। और देखो जैसे कि इसमें मैंने आपको फर्स्ट, मैंने आपको पहला लिखवाया है फर्स्ट लाइन में, फर्स्ट नंबर पर देखो आप, इज़ दिस अ पैरट, क्या यह पैरट है? तो इसकी पिक्चर आपको बना रखी है, ये पिक्चर पैरट की आपको दिख रही है। तो और देखो ये अ, ए मतलब ए क्यों लगा इसके आगे, इसको क्या बोलते हैं? ए। ए क्यों लगा है, कोई बताएगा? जो कॉन्सोनेंट्स होते हैं उनके आगे अपन ए लगाते हैं और वॉवल्स होते हैं उनके आगे अपन क्या लगाते हैं? ए एन एन, ओके। तो इसके आगे ए इसीलिए लगा है, okay. Is this a parrot, तो इसका आंसर कैसे कर रहे हैं अपन? Yes this is a parrot. Parrot means क्या होता है? तोता। उसकी स्पेलिंग क्या होती है सब बोलो, P A double R O T, parrot, okay. और सेकंड देखो, सेकंड में मैंने लिखा है is this a camel. Camel means क्या होता है? ऊंट। क्या यह ऊंट है? यस, ये तो ऊंट का ही पिक्चर है, तो अपन इसका आंसर क्या करेंगे? Yes this is a camel. Is this a camel, तो अपन लिखेंगे, इसका आंसर देंगे yes this is a camel, okay.
नेक्स्ट थर्ड थर्ड पर मैंने क्या लिखा है देखो is this a flower flower means क्या होता है? फूल। F L O W E R flower तो ये पिक्चर आप देखो, आपको दिख रहा है शो हो रहा है आपको? फ्लावर का पिक्चर है ये। तो अपन इसका आंसर क्या करेंगे? Yes this is a flower हाँ यह फ्लावर है। ओके समझ में आया आपको? ऐसे आपको यस का यूज़ करना है। जब अपन से कोई क्वेश्चन करे तो अपन उसका आंसर क्या देंगे? यस में। ओके तो ये आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में अच्छे से करना है। आज की डेट डालोगे सी डब्ल्यू लिखोगे, ऊपर हेडिंग सबसे पहले फ़र्स्ट है, उसके बाद में उसकी आंसर करोगे, उसका फिर एक लाइन छोड़ के सेकंड दो लाइनें लिख के फिर एक और लाइन छोड़ोगे, गैप करना एक एक लाइन का और फिर थर्ड। ओके, ऐसे करके आपको इंग्लिश की नोटबुक में काम करना है। इसके बाद में आपका और भी वर्क है जो आपकी गुड राइटिंग वाली बुक है, वर्क बुक है, उसमें आपकी कर्सिव राइटिंग है, वो आपको टू टू पेज हमेशा फिल करने हैं। ओके, इससे आपकी हैंड राइटिंग और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। गुड राइटिंग वाली बुक है, उसके टू पेज डेली आपको फिल करने हैं और ये वाला जो वर्क है ये आपको कॉपी में करना है, अपनी नोटबुक में करना है, अच्छी राइटिंग में अच्छे से करना है और इसको लर्न भी करना है। ओके, कल अपन नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, इससे आगे का जो भी है टॉपिक वो करेंगे। Okay, good bye, take care.